द्वितीय वर्ष के छात्रों, दस एकांकी में तृतीय एकांकी की श्रृंखला में आज हम जगदीश चंद्र माथुर के मकड़ी का जाला एकांकी के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। लेकिन इससे पूर्व आज हम एकांकी के तत्वों पर प्रकाश डालेंगे। यदि हम एकांकी के तत्वों को नहीं जानेंगे और एकांकी पढ़ते रहेंगे तो शायद एकांकी के महत्व को हम नहीं जान पाएँगे। इसलिए हमें एकांकी के जो कई तत्व हैं, इनके विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहला तत्व है कथावस्तु। कथावस्तु एकांकी की रचना प्रक्रिया का मूल आधार है। इसी के माध्यम से चरित्रों की सृष्टि और विकास होता है। एकांकीकार इतिहास, राजनीति, धर्म, समाज आदि क्षेत्रों से कथावस्तु चुनकर एकांकी की रचना करता है। इसके साथ ही वह उस कथावस्तु को जीवन के सामाजिक संदर्भों और समसामयिक समस्याओं से संबद्ध करके दर्शकों का ध्यान आकृष्ट करता है। इन समस्याओं के साथ और इन सामयिक, समसामयिक स्थितियों के साथ उसमें थोड़ा थोड़ा कल्पना का समावेश भी करता है। कथानक आरंभ से जिज्ञासा, कौतूहल से युक्त होना चाहिए। कथानक में रोचनता, रोचकता, विस्मय आदि गुणों का भी होना चाहिए। इस तरह कथा वस्तु के पाँच भाग हो जाते हैं: प्रारंभ, नाटकीयता, द्वंद्व, चरम सीमा और परिणति। कथावस्तु का स्वरूप रंगमंचीय सूचना के साथ ही दर्शकों के सामने यह प्रकट करता है कि एकांकीकार बड़े आकर्षक तरीके से अपने एकांकी की घटना को प्रस्तुत करने की कोशिश करता है। नाटकीयता और अंतर्द्वंद कथावस्तु को विशेष लोकप्रियता प्रदान करते हैं। नाटकीय संघर्ष अपनी सीमा पर पहुँच जाता है तो वो चरमोत्कर्ष कहलाता है। यहाँ पहुंचकर एकांकी अपने सभी संघर्ष और द्वंद्व समाप्त जाते हैं। कथावस्तु में सहज गतिशीलता का होना भी आवश्यक है। नाटककार की सफलता इसी बात पर निर्भर करती है कि वह कथानक को चरम सीमा की अवस्था पर पहुंचाकर समाप्त कर दे। संकलन त्रय के कारण एकांकी के कथानक में एकान्विति एवं संतुलन की प्रतिष्ठा होती है। इन्हीं के फलस्वरूप एकांकीकार दर्शकों पर अपना अपेक्षित प्रभाव छोड़ता है। फिर आता है कथोपकथन।
कथोपकथन एकांकी का महत्वपूर्ण तत्व होता है। एकांकीकार इसी के माध्यम से चरित्रों का विकास और कथा वस्तु का प्रसार करता है। इसकी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि संक्षिप्त एवं सरल कथोपकथन की योजना हो। रोचकता एवं स्वाभाविकता से संपन्न कथोपकथन एकांकी की सफलता में बहुत सहायक होते हैं। कथोपकथन पात्रों के अनुसार और प्रसंग के अनुकूल होना चाहिए और कथोपकथनों के माध्यम से ही पात्रों के अंतः संघर्ष, पारस्परिक संघर्ष की अभिव्यक्ति होती है। एकांकी की मूल संवेदना के प्रकटीकरण का माध्यम भी कथोपकथन होता है और कथोपकथन के द्वारा ही भाषा को जीवंतता प्राप्त होती है। पात्र एवं चरित्र चित्रण। एकांकी में एकांकीकार अपने कथानक को मूर्त रूप देने के लिए अनेक पात्रों की सृष्टि करता है और इन्हीं के माध्यम से अपने विचारों को अभिव्यक्त करता है। पात्र ही कथा को गति एवं विकास देते हैं। पात्र योजना के लिए अनिवार्य है कि एकांकीकार ऐसे पात्रों का चयन करे जिनका संबंध सामान्य जनजीवन से हो, साथ ही जिनका अपना स्वतंत्र और निजी व्यक्तित्व भी हो। पात्रों का व्यक्तित्व बोधि कथा वस्तु को सहज विकास प्रदान करता है। पात्रों की क्रियाशीलता में ही एकांकी की सफलता का रहस्य निहित है। पात्रों के चरित्र चित्रण में एकांकीकार को पूर्ण सतर्कता बरतनी चाहिए। जिस एकांकी में पात्रों की संख्या सीमित होती है, वही एकांकी सफल माना जाता है। एकांकी का प्रमुख पात्र नायक कहलाता है और उसके चरित्र को सर्वश्रेष्ठता प्रदान की जाती है। अन्य पात्रों का भी सहज होना वांछनीय है। फिर आता है भाषा शैली। यद्यपि एकांकी में अभिव्यक्ति के लिए अनेक प्रकार के अनेक प्रकारों का सहारा जाता है, तथापि उन सब की तुलना में भाषा का अपना महत्वपूर्ण स्थान है। एकांकी रंगमंच पर खेलने के लिए लिखे जाते हैं, अतः उनकी भाषा का बोधगम्य होना भी आवश्यक है। साथ ही वह सुगम भी हो ताकि विचारों को ठीक प्रकार से संप्रेषित किया जा सके। भाषा पात्र एवं परिवेश के अनुकूल होनी चाहिए। सभी चरित्रों की भाषा उनके व्यक्तित्व के अनुरूप भी होनी चाहिए। एकांकी में भाषा के साथ ही शैली पर भी विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। एकांकी के लिए मुख्य रूप से नाटकीय शैली का ही प्रयोग होना चाहिए, क्योंकि इसके लिए किसी भी अन्य शैली का प्रयोग उपयुक्त नहीं माना जाता है। उद्देश्य, प्रत्येक रचना का अपना कोई न कोई उद्देश्य पाठक या दर्शकों के सामने प्रस्तुत करना आवश्यक होता है। एकांकीकार भी विभिन्न चरित्रों के संवाद के माध्यम से अपने विचारों को अभिव्यक्त करता है। सफल एकांकी वह माना जाता है जो अपने उद्देश्य का कथन करके सांकेतिक ढंग से अभिव्यक्त कर सके। कथा वस्तु के अनुसार ही एकांकी रचना के विभिन्न उद्देश्य होते हैं। जीवन के अंतर्विरोध और विषमताओं की आलोचना एकांकी में व्यंग्यात्मक ढंग से की जानी चाहिए। उद्देश्य की महत्ता ही एकांकी की स्मृति को जीवंत बनाती है। छठा एकांकी का तत्व है संकलन त्रय। एकांकी में स्वाभाविकता उत्पन्न करने के लिए कार्यकाल और स्थान की एकता का होना महत्वपूर्ण है। एकांकी में संकलन त्रय से तात्पर्य है एक ही कार्य एक ही समय में एक ही स्थान पर होना चाहिए, जिससे दर्शक उसकी पूर्ण अनुभूति कर सके। किसी घटना या विषय का समय के साथ पूर्ण ऐक्य होना एकांकी की सफलता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अभिनेता, एकांकी की सफलता का रहस्य उसके अभिनय होना भी निर्भर करता है। अभिनय के द्वारा ही पात्र अपने मनोभावों को अभिव्यक्त करता है। नाटकीय और हृदयस्पर्शी संवाद अभिनय को प्रभावशीलता प्रदान करते हैं। एकांकी रचना अभिनय को दृष्टि में रख कर की जाती है। इस दृष्टि से विषय भी ऐसा चुना जाता है जिसमें अभिनयशील संवादों की योजना की जा सके। रंग निर्देश की सहायता से नाटक के उद्देश्य और उसकी रंगमंचीय आवश्यकताओं को मूर्त रूप जाता है। सभी कुछ कथोपकथन के द्वारा व्यक्त नहीं किया जा सकता, अतः उसका रंग निर्देश द्वारा भी संप्रेषण आवश्यक है। लास्ट बिंदु है अंतर्द्वंद। हृदय में परस्पर विरोधी भावों का उत्पन्न होना अंतर्द्वंद कहलाता है। जब एकांकी के पात्र किसी विषय अथवा समस्या या उसके विभिन्न पक्षों पर विवाद करते हैं तो उनकी मन स्थिति संघर्षपूर्ण होती है। पात्रों की इस मन स्थिति का सूक्ष्म विश्लेषण एकांकी का प्राण होता है, क्योंकि यही वह माध्यम है जिसके द्वारा एकांकीकार पात्रों का मनोवैज्ञानिक चित्रण करता है। एकांकीकार को इस ओर से विशेष सावधानी बरतनी आवश्यक होती है। इस तरह से यह जो आठ बिंदु हैं एकांकी के तत्व हैं। अब हम मकड़ी का जाला जगदीश चंद्र माथुर की एकांकी का अध्ययन करेंगे और इस एकांकी के सारांश को ग्रहण करने की कोशिश करेंगे। जगदीश चंद्र माथुर हिंदी नाट्य कला और एकांकी नाट्य कला को परिपक्वता प्रदान करने में अविस्मरणीय है। वास्तविकता यह है कि उन्होंने आईसीएस अधिकारी होते हुए भी नाटक और एकांकी लेखन के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को कभी कम नहीं होने दिया है। यही कारण है कि हिंदी नाटक और एकांकी साहित्य में उनका बहुत योगदान है। इनके प्रमुख नाटक हैं कोणार्क, कुंवर सिंह, शारदीय, पहला राजा, दशरथ नंदन और कोणार्क इनकी ख्याति का प्रमुख है। रीढ़ की हड्डी, भोर का तारा, ओ मेरे सपने भी इनके एकांकी हैं। इन्होंने इनके प्रसिद्ध एकांकियों की कथा वस्तु का चयन इतिहास तथा जीवन की नवीन समस्याओं के बीच किया गया है। सामाजिक यथार्थ अपना आपका अपना क्षेत्र है। पात्रों के व्यक्तित्व की स्वतंत्र और उसकी चारित्रिक विशेषताएँ भी स्पष्ट है। भाव प्रवणता तथा कथित सभ्य कहलाने वाले लोगों पर व्यंग्य, अभिनयशीलता और यथार्थवाद आपके एकांकियों की कतिपय उल्लेखनीय विशेषताएं हैं। मकड़ी का जाला, यह जो एकांकी है इसमें जगदीश चंद्र माथुर ने मनुष्य के अंतर संघर्ष को बड़ी खूबी से उभारा है। भोलानाथ नाम का एक धनी व्यक्ति है जो चंद्रभान नामक युवक को अपने प्रतिष्ठान में नौकरी देना चाहता है। चंद्रभान कवि है, मन से सात्विक और ईमानदार व्यक्ति है। कभी भोलानाथ भी ऐसा ही था और चंद्रभान को समझाता है कि जीवन में पैसा कमाना ही सबसे बड़ा काम है, लेकिन वह यह भी स्पष्ट करता है कि उसके प्रतिष्ठान में आने का अर्थ है मकड़ी के जाल में फंसना, जिससे निकलना बहुत कठिन है। भोलानाथ चंद्रभान को स्थिति से वाकिफ कराता है। चंद्रभान कुछ दिन सोचकर बतला बताने को कहकर चला जाता है। चंद्रभान के जाने के बाद भोलानाथ की अंतरात्मा उसे धिक्कारती है। उसके अवचेतन का द्वंद्व उसे लताड़ता है कि उसने मकड़ी का जाला स्वयं बुना है और स्वयं उसमें फंसा है। वह भी कभी गीत संगीत का प्रेमी था, उसका मन भी सात्विक भावों से भरा था। उसका अवचेतन उसे धिक्कारता है कि वह कह उठता है, चंद्रभान तू इस जाल में मत फंस। किंतु नाटक में नाटकीयता का चरमोत्कर्ष आता है कि चंद्रभान उसकी नौकरी स्वीकार करने आ जाता है। वह क्षण स्वयं भोलानाथ के लिए पीड़ादायक होता है, पर नीति के आगे विवश है। इस तरह से इस एकांकी में भोलानाथ के अंतर्द्वंद को बड़ी कुशलता से रूपायित किया गया है। एकांकी नाटकीयता से भरपूर है तथा।
एकांकी में दर्शकों को बांधे रखने की क्षमता है। कुल मिलाकर मकड़ी का जाला एकांकी में जिस तरह से मकड़ी अपने बनाए हुए जाले में बना खुद फंस जाती है और फंस कर मर जाती है, उसी तरह का अंतर्द्वंद भोलानाथ के मन में इस कहानी में, इस एकांकी में दिखाया गया है। इस कहानी एकांकी का संपूर्ण एकांकी को मैंने पीडीएफ बनाकर इस वीडियो में डाला है। सभी विद्यार्थियों से अनुरोध है कि इस पीडीएफ को आप पीडीएफ में जो प्रस्तुत एकांकी है उसको पढ़िए। इस एकांकी में बहुत सारे व्याख्या स्थल भी हैं। आप जो बड़े बड़े पैराग्राफ हैं, अच्छे व्याख्या स्थल हैं, बहुत सारे भी हैं, आप उन व्याख्या स्थलों को पढ़िए और एकांकी के आधार पर उसकी व्याख्या करके और मुझसे पूछ सकते हैं, मुझसे बातचीत भी कर सकते हैं। धन्यवाद।